तो welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी 26 फरवरी SSC GD exam देने जा रहे हैं तो आज के क्लास स्टूडेंट आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज के क्लास में लोग बात करने वाले हिंदी का वायरल पेपर के बारे में, जो कि आप सभी के लिए स्टूडेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि स्टूडेंट आज के क्लास में आप सभी के जो भी प्रश्न होगा डायरेक्टली एग्जाम में आप सभी के पूछे जाएंगे। एंड स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए स्टूडेंट आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। एंड स्टूडेंट आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि क्लास को एंड तक आप सभी जुड़ देखिएगा, क्योंकि सारे प्रश्न आप सभी के एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया। एंड स्टूडेंट मैं आप सभी के क्लास में बताने वाला हूं कि आप सभी पांच टॉपिक को ऐसे कौन से टॉपिक को याद करके जाना है जिससे कि आपसे के हंड्रेड परसेंट एग्जाम में प्रश्न पूछा ही जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट पहले प्रश्न की ओर बात करते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि नीचे दिए गए शब्द का सही विलोम यानी कि उल्टा शब्द क्या होगा। यानी कि यहां से आप सभी को विलोम शब्द पूछा गया। पहला जो प्रश्न है किसका विलोम निकालना है, तो उष्णा, उष्णा, उष्ण का, उष्ण का विलोम क्या हो जाएगा। तो उष्ण के विलोम शब्द की बात करें तो आप सभी का शीत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का दूसरा नंबर प्रश्न है कि नीचे दिए गए शब्द का सही पर्यायवाची शब्द आ, आ, दिए गए विकल्पों में से चुने। यानी कि यहाँ पर आपसे गोधूली दिया गया और इसका पर्यायवाची शब्द फाइंड कर रहा है कि आखिर इसका पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा। तो गोधूली का जो पर्यायवाची शब्द हो जाता है आप सभी का option number B is right answer हो जाएगा संध्या। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं और सारे प्रश्न स्टूडेंट आप सभी के एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया। एंड स्टूडेंट में आपसी क्लास में पांच टॉपिक के ऊपर बात करने वाला। अगर आपसे ने दोस्तों अगर पांच टॉपिक को जान लिया तो आपसी के स्टूडेंट पांच नंबर कंफर्म हो जाएंगे, ठीक है ना। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो कलेजे पर पत्थर रखना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। यानी कि कलेजे यानी कि कह रहा है कि कलेजे पर पत्थर रखना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा जी कड़ा करना। जी कड़ा करना ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का फोर नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, कह रहा है कि नीचे दिए गए चार विकल्पों में से बताइए कौन सा शब्द शुद्ध रूप से लिखा हुआ है। यानी कि दुर्लभ का यहां पर आप सभी को शुद्ध चुनना है कि आखिर किस में शुद्ध लिखा गया है।
तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आप सभी को पता होगा कि दुर्लभ जो लिखा जाता है वो आप सभी के ऐसे लिखा जाता है, ठीक है ना। लेकिन ऑप्शन नंबर सी में भी यही दिया गया, ठीक है ना, तो कोई एक होगा, ठीक है ना, या तो ऑप्शन नंबर बी या ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा मिस प्रिंट हो चुका है, ठीक है ना, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का कि वाक्य में खाली स्थान की जगह पर काया भरा जाएगा, क्या भरा जाएगा, यहाँ पर क्या भरा जाएगा जाएगा नीचे दिए गए विकल्पों में से चुने। करे कि राम ने सांप को लाठी मारा, यानी कि यहां पर क्या होना चाहिए, राम ने लाठी, राम ने सांप को लाठी में मारा या ने मारा या पर या से मारा। तो आप सभी को पता होगा कि ये खाली स्थान पर आप सभी को होना चाहिए कि राम ने सांप को लाठी से मारा। तो ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। और स्टूडेंट अभी तक आप सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो ओखली में स्थिर, ओखली में सिर देना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है, यानी कि ओखली में सिर देना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जानबूझकर मुसीबत में पड़ना, यानी कि ओखली में मुंह रखना यानी कि सिर रखना का मतलब क्या होता है कि जानबूझकर के मुसीबत को गले लगाना भी कह सकते हैं आप सभी, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न है। अगर स्टूडेंट आप सभी को अगर हर एक प्रश्न का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में आप सभी फटाफट जरूर लिखेगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है ना, जो कि आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। एट सेवन नंबर प्रश्न के नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करें, यानी कि यहाँ पर आप सभी को एक शब्द देना है, कोई भी यहाँ पर शब्द दिया गया जैसे कि जो सबको प्रिय हो उससे एक शब्द में क्या कह सकते हैं, जो सबको प्रिय हो तो उससे हम लोग कहते हैं आप सभी के सर्वप्रिय। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का एट नंबर प्रश्न है कि खाली स्थान को भरने के लिए नीचे दिए गए विकल्प में से सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। आप सभी के एग्जाम में ऐसा भी प्रश्न हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, तो आप सभी क्लास को अच्छे तरीके से और याद करते हुए चलिए, ठीक है ना। करें कि मेरे माता पिता की ओर से ढेर सारा प्यार, मेरे माता पिता को यानी क्या होना चाहिए, किसी या सभी या तुम्हें मुझे, तो राइट आंसर होना चाहिए आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मेरे माता पिता की ओर से तुम्हें ढेर सारा प्यार। तो ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन में आप सभी को अच्छे तरीके से रीड करके तब आंसर देना है, तभी आप लोग करेक्ट आंसर को दे पाएंगे।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का नाइन नंबर प्रश्न के नीचे दिए गए शब्द का सही आ, सही उल्टा शब्द क्या होगा। यानी कि यहाँ पर दिया गया आप सभी का अपव्यय, अप अपव्यय का आप सभी का उल्टा क्या हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर विलोम पूछा है तो हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा मितव्यय। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का दस नंबर प्रश्न की शुद्ध वाक्य को चुनिए, यानी कि इस वाक्य में ऐसा कौन सा वाक्य जो कि शुद्ध है। पहला वाक्य करे कि यह खबर सुन, आ, सुनते ही उसके होश उड़ गए। दूसरा कि यह सकुलता सकुश सकुशल पूर्वक रहा है रह रहा है। सी में कि सोना कल के दिन जाने वाली है। सी में कि आपका आपका पिताजी ने बोले थे। इसका इसमें जो शुद्ध वाक्य आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यह खबर सुनते उसके होश उड़ गए, तो ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का ग्यारह नंबर है कि निश्चल का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। निश्चल निश्चल का संधि विच्छेद की बात करें तो आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि निश प्लस चल हो जाएगा निश्चल, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का बारह नंबर प्रश्न कि इनमें से द्वंद्व द्वंद्व समास का उदाहरण है। द्वंद्व समास के उदाहरण की बात करते तो ये हो जाएगा आप सभी का रुपया पैसा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं कमल का पर्यायवाची शब्द क्या है। और ये प्रश्न स्टूडेंट आप सभी के बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, कमल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। तो कमल के पर्यायवाची शब्द की बात करते तो ये हो जाएगा आप सभी का तेरह का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, यानी कि अंबुज हो जाएगा, अंबुज, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि उत्तम का विलोम शब्द है। उत्तम के अगर विलोम शब्द की बात करते हैं स्टूडेंट के उत्तम का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का उत्तम का ऑप्शन नंबर हो जाएगा अधम, ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौदह का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का अगला प्रश्न क्या दिया गया, ध्यान से देखिएगा कि आप सभी का अगला प्रश्न क्या है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर की वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन करें। यहाँ पर वाक्य में अशुद्ध वाक्य भी कुछ दिया गया जिसको आप सभी को फाइंड करना है, ठीक है ना। आप सभी का वाक्य है कि बड़ों की बातों को आदर से सुनना चाहिए, कोई त्रुटि नहीं है, यानी कि बड़े की बातों को आदर से सुनना चाहिए, कोई त्रुटि नहीं। अब आप सभी को फाइंड करना है क्या इस वाक्य में कोई त्रुटि है या कोई त्रुटि नहीं है। तो आप सभी का पंद्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा यानी कि आदर्श, इसमें त्रुटि है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न है सोलह नंबर की, वह स्त्री जिसका पति प्रदेश से आने वाला हो उसे क्या कह सकते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं आगमी आगमी अस्यपत्ति का। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का सत्रह नंबर है कि गुड़ गोबर करना का अर्थ क्या होता है? गुड़ गोबर करना का अर्थ क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का बना बनाया काम बिगाड़ना। लोग बोलते हैं ना कि यार तुमने तो बना बनाया काम ही हमारा बिगाड़ दिया, यानी कि सब गुड़ गोबर कर दिया, ठीक है ना। आ, अगला प्रश्न अठारह नंबर की निराला की कविता, निराला की कविता जूही की कली उदाहरण है, किस छंद का है? तो आप सभी का हो जाएगा मुक्त छंद का। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का उन्नीस नंबर प्रश्न की फणीश्वर नाथ रेणु किसके लेखक हैं? फणीश्वर नाथ रेणु आप सभी के एग्जाम में एक लेखक से भी प्रश्न पूछा जाता है जो कि हिंदी के होते हैं, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मौला आंचल हो जाएंगी, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी नंबर है कि चरणदास चोर किसकी नाट्य कृति है? चरणदास चोर किसकी नाट्य कृति है? तो ट्वेंटी का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हबीबा तनवीर हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, और यहाँ पर आप सभी को दिया है गद्यांश, ठीक है ना। गद्यांश को कैसे फिल करना आज आप सभी को पता चलेगा कि गद्यांश को एक्चुअल में कैसे आप सभी पांच नंबर यहाँ से कंफर्म कर पाएंगे आप सभी के एग्जाम के लिए। तो पहले कह रहा है कि निर्देश दिया है कि प्रश्न संख्या इक्कीस से पच्चीस दिए गए गद्यांश के लिए रिक्त स्थानों की पूर्ति गद्यांश से नीचे दिए गए प्रश्नों के अनुसार करें। यानी कि सबसे पहले आप सभी को इसको अच्छे तरीके से रीड करना है, उसके बाद इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है ना। करें कि विज्ञान के क्षेत्र में जाकर लोग धर्म की करने लगते हैं, धर्म पर का छालन लग लांछन लगाकर वैज्ञानिक अपने सत्यवेशी होने का गुणगान करते हैं। सच्चाई यह है कि धर्म और विज्ञान अलग अलग होकर भी अलग अलग नहीं है। दोनों का उद्देश्य का हित मनुष्य के भीतर परोपकार का त्याग, बलिदान, करुणा और प्रेम का करके वह सुंदर सामाजिक जीवन योग्य बिताना बिताना है, योग्य बनाना है। अब आप सभी को यहाँ पर करना है कि देखिए अब ये ऑप्शन नंबर वन और यहाँ पर दो और यहाँ पर तीन और यहाँ पर चार और आप सभी को यहाँ पर पांच में फिल करना होता है कि आखिर इसमें क्या फिल होगा, ठीक है ना। और आप सभी को यहाँ पर पूछा गया देखिए ट्वेंटी वन नंबर की गद्यांश दिए गए खाली स्थान एक में भरिए, तो एक में आप सभी को फिल करना है आप सभी का यहाँ पर उपेक्षा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला प्रश्न है ट्वेंटी टू नंबर, आप सभी को यहाँ पर कह रहे हैं गद्यांश खाली स्थान दो में क्या भरना है, तो आप सभी को दो में भरना है आप सभी का अंधविश्वास हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर है कि नीचे दिए गए नीचे दिए गए खाली स्थान तीन के लिए सही शब्द क्या होगा, तो तीन में हो जाएगा आप सभी का मनुष्य, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का ट्वेंटी फोर नंबर की गद्यांश में खाली स्थान चार को सही शब्द देंगे, तो इसका हो जाएगा लक्ष्य, यानी कि दोनों का लक्ष्य की होता है ऑप्शन नंबर ए, इसका न सी सी नहीं होगा आप सभी का। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लक्ष्य। चलिए अगला प्रश्न 25 नंबर और आज का ये लास्ट प्रश्न है आप सभी के लिए कि गद्यांश फाइव में क्या फील होगा, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट आपसे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, और आपसे के कमेंट बॉक्स में अगर नहीं आता तो मैं इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग जाकर वहां से देख सकते हैं। अगर आपसे को इस क्वेश्चन का राइट आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज के क्लास को स्टूडेंट यहीं तक एंड करते हैं। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप सभी को क्लास अच्छा, अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.